Bihar के कई जिलों में बाढ़ के बाद अब कटाव की स्थिति पैदा हो गई है, जहां नदियों के जलस्तर में कमी देखी जा रही है, लेकिन अब कटाव का खतरा सामने दिख रहा है। तस्वीरें Khagariya जिले के अलौली प्रखंड की हैं, जहां बागमती नदी के कटाव की वजह से लोगों के घर टूटकर नदी में विलीन हो गए। कटाव की रफ्तार इतनी तेज है कि पानी ने पंद्रह साल पुराने सामुदायिक भवन को अपनी चपेट में ले लिया। जानकारी के अनुसार लगभग एक दर्जन घर बागमती नदी के कटाव की वजह से कई घर अब तक टूट चुके हैं। ग्रामीणों ने कटाव को रोकने के लिए जिला प्रशासन से कटाव निरोधी कार्य शुरू करने की मांग की है। वहीं Khagariya डी एम ने जल संसाधन विभाग को कटाव निरोधी कार्य शुरू करने का निर्देश दिया।
आज भी कटाव हो रहा है तो सोलह सत्रह घर तो पूर्व में, सैंतीस घर पूर्व में कटा था उस समय, फिर अभी सोलह घर के आसपास कटने का लोग बता रहे हैं।
हम्म।
कटाव निरोधक काम चलाया जाए।
नहीं कर सकते हैं इसको।
वहाँ पर कटाव निरोधक काम नहीं हो सकता ना, क्योंकि बीच अंदर में है और अंदर में प्रोविजन नहीं है। जब आपका बांध के अंदर है आदमी बसा हुआ, तो वहाँ पर कोई भी कटाव होगा तो कोई भी कटाव निरोधी कार्य संभव नहीं है।
है तो हम ही लोग का मैटर, एक सूची में हम ही लोग एक सूची हम ही लोगों का है।
नदी के किनारे आप बसे हुए हैं, तो आपको देख के ऊंची जगह पर बसना है लोगों को।
हम्म। तो तो भगवान ही मालिक है ऐसे लोगों का।
सब लोग की अपनी ज़मीन है, ऊंची जगह, पहले भी अपनी ही ज़मीन में लोग शिफ्ट किए थे और फिर
जी, जी।
इसमें लिख दो राशन कार्ड एक।
कटेगा वो अपनी ही ज़मीन में शिफ्ट करेंगे। जिनकी नहीं ज़मीन होगी उसमें मात्र चार पाँच ऐसे बिंद परिवार हैं जिनके पास ज़मीन नहीं, तो हम लोग खरीद के बसाएंगे।
जी, जी। जी।
बागमती नदी के इस रौद्र रूप ने इलाके का नक्शा ही बदल कर रख दिया है। इलाके के कई लोग यहां से घर छोड़कर पलायन कर चुके हैं। पीड़ित परिवार आसमान के नीचे रहने को विवश है। वहीं गांव के कई लोगों के घरों पर कटाव का खतरा मंडरा रहा है। फिलहाल विभाग की ओर से कटाव रोकने के लिए युद्ध स्तर पर काम किया जा रहा है। पंजाब केसरी टीवी के लिए Khagariya से अमित कुमार की रिपोर्ट।